नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, ये चीज़ लेने में और ज़बरदस्ती मांगने में कभी शर्म ना करें। अगर आप इन चीज़ों को मांगने में शर्म करते हैं तो इसमें आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। यहाँ तक कि इन चीज़ों को ना लेने पर आपकी ऐसी तैसी हो सकती है। दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति इन चीज़ों को मांगने पर शर्म करता है तो उसे कामयाबी कभी नहीं मिलती और ना ही संतुष्टि मिलती है। आपको बता दें, आचार्य चाणक्य के बारे में आपने सुना ही होगा। आचार्य चाणक्य ने मानव जीवन के लिए अपनी chanakya niti में कई ऐसी बातें बताई हैं जिन्हें अगर किसी इंसान ने अमल कर लिया तो उसे अपने जीवन में सफलता पाने से कोई भी रोक नहीं सकता। दोस्तों, ऐसे में आज हम आपको बताएंगे ऐसी चीज़ों के बारे में जिसे लेने पर या मांगने पर कभी शर्म नहीं करनी चाहिए, खासकर एक पुरुष को। तो चलिए जानते हैं उसके बारे में, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, पति पत्नी का प्यार। दोस्तों, शारीरिक संबंध के तौर पर किसी भी प्रेमी जोड़े को ये गलतियां कभी नहीं करनी चाहिए। प्रेम संबंधों को और मजबूत बनाने के लिए दोनों के बीच में सलाह मशवरा हमेशा ही मजबूत होना चाहिए। जो प्रेमी जोड़े एक दूसरे से शर्म करते हैं और संबंध के दौरान घबराते हैं तो उनके बीच में कोई गैर पुरुष या महिला अपनी जगह बना सकती है। इसलिए संबंधों के दौरान शर्म बिल्कुल भी ना करें। बेझिझक होकर पति पत्नी एक दूसरे को प्रेम करें, इसी में आपकी भलाई है। नंबर दो, भोजन करते समय कभी शर्म ना करें। दोस्तों, चाणक्य के अनुसार भोजन करते समय कभी भी व्यक्ति को शर्म नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को खाने में शर्म आती है वो हमेशा भूखे ही सोते हैं और ये मुसीबत उनके लिए किसी बहुत बड़ी परेशानी से कम नहीं है। भूखा व्यक्ति क्रोध का शिकार हो जाता है, इसलिए उसे हमेशा पेट भर खाना खाना चाहिए और भोजन करते समय कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए। भोजन में शर्म करना भोजन का अपमान माना जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर तीन की, जो कि है उधार का पैसा। आचार्य चाणक्य के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कभी भी किसी अन्य व्यक्ति को दिया हुआ धन हमेशा मांगना चाहिए और जो व्यक्ति अपना ही पैसा मांगने में शर्म करता है तो वो कभी धनी हो ही नहीं सकता। ऐसे में आप पूरी तरह से बर्बाद हो सकते हैं। इसलिए उधार के पैसे मांगने में शर्म ना करें, क्योंकि वो आपका पैसा है, इसलिए ऐसी गलती कभी ना करें।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.